नमस्कार दोस्तों, झारखण्ड LIVE के यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का यहां पर स्वागत है। दोस्तों यहां पर गवर्नमेंट ऑफ झारखंड द्वारा जो है वो JRHMS में यहां पर छः सौ पचासी पदों पर एक बम्पर वैकेंसी निकली है, एक बहुत बड़ी भर्ती यहां पर निकली है, विज्ञापन जारी किया गया है। छः सौ पचासी पदों पर जो है वो नियुक्ति की जानी है। तो हम यहाँ पर उसके बारे में पूरे डिटेल्स में बात करने वाले हैं कि किस पद के लिए कितनी सीटें हैं और क्या क्वालिफिकेशन रहने वाला है, पूरा हम लोग डिटेल्स में यहाँ पर देखेंगे। तो अगर आप झारखण्ड LIVE चैनल में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आगे का जो भी अपडेट्स होगा तो आप तक जो है नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचेगा। तो चल जल्दी से SUBSCRIBE कर लीजिए चैनल को। और चलिए हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि ये जो छः सौ पचासी पद है उसमें जो है क्या क्वालिफिकेशन रहने वाला है और क्या उम्र रहने वाली है, क्या सैलरी रहने वाली है, सारी चीज़ें इस वीडियो में हम जानेंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि ये रिक्रूटमेंट ऑफ 685 कॉन्ट्रेक्चुअल, ठीक है, यहाँ पर छः सौ पचासी पदों पर जो है वो JRHMS द्वारा जो है वो यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ झारखंड द्वारा नियुक्ति की जानी है और ये जो है वो कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पर जो है आपको यहाँ पर वैकेंसी की जानी है, ठीक है। तो वहीं पर देख लीजिए मेडिकल ऑफिसर आयुष के लिए यहाँ पर दो सौ निन्यानवे सीट है यहाँ पर, ठीक है, वैकेंसी निकाली गई है और यहाँ पर सैलरी जो रहेगी आपकी वो दो तेईस हज़ार एक सौ रुपया रहेगी यहाँ पर, ठीक है। वहीं दो सौ निन्यानवे में अगर हम लोग यहाँ बात करें तो अनरिजर्व चौंतीस है, ई डब्ल्यू एस सात है, एस टी के लिए पचहत्तर एक सौ पचहत्तर सीट है, एस सी के लिए तिरसठ सीट है, बी सी वन के लिए आठ सीट है, बी सी टू के लिए बारह सीट है, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पर देख लीजिए मेडिकल ऑफिसर आयुष के लिए यहाँ पर आ, मेन स्ट्रीम के लिए छियासठ पद है यहाँ पर, सैलरी जो रहेगी इक्कीस हज़ार आपकी यहाँ पर रहेगी और अनरिजर्व के लिए पंद्रह है, ई डब्ल्यू एस के लिए पाँच है, एस टी के लिए इकतीस है, एस सी के लिए ग्यारह है, बी सी वन के लिए एक है, बी सी टू के लिए तीन पोस्ट है। लैबोरेटरी असिस्टेंट के लिए छः पद यहाँ पर है, ठीक है। आप यहाँ पर कैटेगरी वाइज देख सकते हैं, ठीक है। मैं अगर इतना बताऊंगा तो बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा, तो सारी चीज़ें इसमें बतानी है, तो आप यहाँ पर कैटेगरी वाइज जो है वो देख सकते हैं आप वीडियो को पॉज करके, ठीक है। लैबोरेटरी में देख लीजिए छः पोस्ट है यहाँ पर और सैलरी जो रहेगी ग्यारह हज़ार पच्चीस रहेगी, ठीक है। और लैबोरेटरी टेक्नीशियन की बात करें तो आठ पोस्ट यहाँ पर रहेगी और सैलरी जो रहेगी बारह हज़ार छः सौ रुपया रहेगी, ठीक है। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट कंसल्टेंट की बात करें तो सात पोस्ट है यहाँ पर और सैलरी जो रहेगी चालीस हज़ार रुपया रहेगी। हॉस्पिटल मैनेजर के लिए पाँच पद यहाँ पर है वैकेंसी और सैलरी जो रहेगी आपकी वो पैंतीस हज़ार आपको पैंतीस हज़ार अठारह रुपया मिलेगी, ठीक है। वहीं audiologist N P P C D के लिए यहाँ पर बाईस पोस्ट है और यहाँ पर देख लीजिए तीस हज़ार आपकी सैलरी रहेगी। और district consultant M P P S C F के लिए बारह पद है यहाँ पर और सैलरी जो रहेगी वो देख लीजिए उनचास हज़ार छः सौ तेरह पोस्ट रुपया रहेगा आपका यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर फाइनेंस कम लॉजिस्टिक कंसल्टेंट के लिए एनसीडी के लिए दस पोस्ट है, सैलरी जो रहेगी आपकी वो तीस हज़ार रहेगी यहाँ पर, ठीक है। और फिर यहाँ पर देख लीजिए फिजियोथेरेपिस्ट एनपीएचसी के लिए दस सीट है यहाँ पर और सैलरी जो रहेगी आपकी इक्कीस हज़ार रुपया रहेगी। वहीं पर डेंटल हाइजीनिस्ट की बात करें एनओएचपी के लिए पैंसठ पद है यहाँ पर और सैलरी जो रहेगी इक्कीस हज़ार रुपया रहेगी। डेंटल असिस्टेंट की बात करें एनओएचपी के अंदर उनसठ सीट है यहाँ पर और सैलरी जो रहेगी दस हज़ार पाँच सौ रुपया रहेगी। उसके बाद यहाँ पर तेरह नंबर देखिए अकाउंट असिस्टेंट JRHMS के लिए डिस्ट्रिक्ट लेवल के लिए छः पद है यहाँ पर और सैलरी जो रहेगी पच्चीस हज़ार दो सौ रुपया रहेगी। District urban health manager planning के लिए पाँच सीट यहाँ पर है आपका और सैलरी रहेगी वो देख लीजिए कितनी है, इकतालीस हज़ार नौ सौ पचहत्तर यहाँ पर आ, सीट आपका यहाँ पर सैलरी रहेगी, ठीक है। पब्लिक हेल्थ मैनेजर के लिए N U H M district level के लिए अट्ठाईस सीट है और सैलरी जो रहेगी चौबीस हज़ार दो सौ रुपया रहेगी। वहीं सोलह नंबर की बात करें तो P C N P N D T coordinator district के लिए पाँच पद है यहाँ पर आपका, सैलरी जो है इक्कीस हज़ार रुपया रहेगी, ठीक है। वहीं पर अगर हम लोग बात करें आर के एस के कोऑर्डिनेटर डिस्ट्रिक्ट के लिए यहाँ पर एक पद है और पच्चीस हज़ार आपकी सैलरी रहेगी। रीजनल कोऑर्डिनेटर के लिए दो सीट है यहाँ पर, सैलरी जो रहेगा आपका छः छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपया रहेगी। रीजनल कोऑर्डिनेटर के लिए वी एस आर सी के लिए दो पोस्ट है यहाँ पर, दो पोस्ट वैकेंसी और यहाँ पर छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये सैलरी आपकी रहेगी। रीजनल आई ई सी कोऑर्डिनेटर के लिए देख लीजिए पाँच पोस्ट है और सैलरी जो रहेगी आपकी वो देख लीजिए इकतीस हज़ार पाँच सौ रुपया रहेगी। D E I C manager के लिए देख लीजिए, डी ई आई सी के मैनेजर के लिए अठारह पोस्ट है और सैलरी जो रहेगी तीस हज़ार रहेगी। ऑडियोलॉजिस्ट स्पीच थेरापिस्ट के लिए थेरापिस्ट के लिए डी ई आई सी के अंडर दो पोस्ट है, सैलरी जो रहेगी पच्चीस हज़ार रहेगी आपके यहाँ पर, ठीक है। और ऑप्टोमेट्रिस्ट के लिए यहाँ पर देख लीजिए पाँच पद है, आपका सैलरी जो रहेगी दस हज़ार चार सौ पचास रुपये रहेगी, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर early interventionist cum special educator जो है वो यहाँ पर पाँच पद है और उसके लिए यहाँ पर देख लीजिए सैलरी जो आपका रहेगा अठारह हज़ार रुपया रहेगा। सिटी अकाउंट ऑफिसर के लिए एक सीट है यहाँ पर, सैलरी जो है वो तेईस हज़ार दो सौ दो रुपये आपका सैलरी रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपका यहाँ पर फिर जूनियर नर्सिंग ट्यूटर्स के लिए दस पद है और सैलरी जो है तैंतीस हज़ार पचहत्तर रुपया रहेगा। प्रोग्राम मैनेजर के लिए देख लीजिए और यहाँ पर एक सीट है और सैलरी जो है वो साठ हज़ार रुपये रहेगी। अकाउंट्स मैनेजर के लिए नेशनल आयुष मिशन के लिए एक सीट है यहाँ पर, पैंतालीस हज़ार रुपये सैलरी रहेगी। H M S Ayush manager के लिए देख लीजिए एक सीट है यहाँ पर और आपका सैलरी जो है पैंतीस हज़ार रुपया रहेगा। योगा टेक्नीशियन के लिए नेशनल आयुष मिशन के तहत जो है वो दो यहाँ सीट है और सैलरी जो रहेगी आपकी बाईस हज़ार रुपया रहेगी, ठीक है। और रीजनल कंसल्टेंट क्वालिटी एश्योरेंस के लिए देख लीजिए यहाँ पर तीन सीट है, सैलरी जो रहेगी आपकी सैंतीस हज़ार तीन सौ तिरपन रुपये रहेगी। एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट अकाउंट के लिए JRHMS में दो सीट है यहाँ पर और उसके लिए सैलरी जो आपको दी जाएगी बाईस हज़ार नौ सौ बत्तीस रुपया दी जाएगी, ठीक है। ऑडिटर JRHMS के लिए देख लीजिए एक सीट है यहाँ पर और सैलरी जो है आपकी पचास हज़ार रुपया रहेगी। Vaccine cold chain logistic manager के लिए V V V C C M इवन डिस्ट्रिक्ट लेवल के लिए छः पद है यहाँ पर और सैलरी जो है वो पच्चीस हज़ार रुपये आपको यहाँ पर दी जाएगी। District programme assistant N C D N P H C के सी के लिए आठ पोस्ट है यहाँ पर, सैलरी जो है बाईस हज़ार पचास रुपये दी जाएगी। State coordination officer state blood cell के लिए एक सीट है यहाँ पर और सैलरी जो है आपको पचास हज़ार एक सौ सड़सठ रुपया दी जाएगी। ठीक है, मेडिकल ऑफिसर जो है वो यहाँ पर पंचकर्मा के लिए दो सीट है यहाँ पर और फीमेल है ये यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ पर से चालीस हज़ार रुपये जो है वो सैलरी दी जाएगी। और यहाँ पर data manager head quarter state headquarter के लिए दो सीट है यहाँ पर और सैलरी जो है पैंतीस हज़ार रुपये दी जाएगी। तो consultant M P P C D के लिए यहाँ पर एक पद है और सैलरी जो है पचास हज़ार रुपया दी जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर इतनी सारी जो है वो आपको यहाँ पर वैकेंसी निकली है कुल जो है छः सौ पचासी पदों के लिए। और हमने यहाँ पर बता दी कि किस कैटेगरी में कितनी सीटें हैं और सैलरी जो है वो उनकी क्या है यहाँ पर। तो मोड ऑफ एप्लीकेशन जो है वो यहाँ पर आपको Apply Online करना है इस वेबसाइट पर। ठीक है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर वेबसाइट जो है J R H M dot quess corp dot com. ठीक है, और इसका एप्लीकेशन जो है वो यहाँ पर आपका शुरू होगा छब्बीस तारीख से, छब्बीस अगस्त से लेकर आपका यहाँ पर तेरह सितंबर के शाम रात के यहाँ पर ग्यारह बजे बारह बजे तक जो है वो आप ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक जो है वो यहाँ पर आवेदन दे सकते हैं। ठीक है, और ये ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर आप जाकर अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहाँ से क्लिक करना और आपका डायरेक्ट जो है लिंक ओपन हो जाएगा, आपका अप्लाई करने वाला और नोटिफिकेशन वाला भी। ठीक है, और यहाँ पर देखिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है वो सभी की यहाँ पर दी गई है। ठीक है, तो मेडिकल ऑफिसर के लिए देख लीजिए, आयुर्वेद डॉक्टर के लिए B M S G M S from recognise university और कॉलेज से होना चाहिए। ठीक है, तो इस तरह से आप यहाँ पर देख सकते हैं। मेडिकल ऑफिसर के लिए आयुष के लिए यहाँ पर भी जो है वो आयुर्वेद डॉक्टर की ज़रूरत है, A B M S G M S from recognise university college. ठीक है, with completion of compulsory internship. उसी तरह से लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए देख लीजिए, एसएससी कम से कम पचास परसेंट मार्क्स यहाँ पर होना चाहिए। लेबोरेटरी टेक्नीशियन के लिए B S M L T diploma in medical laboratory technician होना चाहिए। डिस्ट्रिक्ट कंसल्टेंट के लिए M B B S dental AYUSH nursing graduate with master in hospital administration होना चाहिए। हॉस्पिटल मैनेजर की बात करें तो M B B S dental AYUSH nursing life science social science graduate होना चाहिए with master in hospital administration health management with one year experience होना चाहिए यहाँ पर। ठीक है, ऑडियोलॉजिस्ट के लिए देख लीजिए, आप डिटेल्स में भी देख सकते हैं यहाँ पर। ठीक है, मैं आपको मोटी मोटी जो है क्वालिफिकेशन है वो मैं बता दे रहा हूँ। ठीक है, आप यहाँ पर डिटेल्स में देख सकते हैं, वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी इसलिए मैं थोड़ा शॉर्ट में बता रहा हूँ। ठीक है, bachelor degree in audiology and speech language pathology है, B S C speech and hearing from जो यहाँ पर रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से होना चाहिए। डिस्ट्रिक्ट कंसल्टेंट के लिए जो है फिर medical person post graduate degree MD होना चाहिए in community medicine, public health, biochemistry, microbiology, pathology, community resource management. ठीक है, और नॉन मेडिकल पर्सन के लिए यहाँ पर देख लीजिए PhD in biochemistry, nutrition, microbiology, molecular biology, ये सब में आपका होना चाहिए। ठीक है, फाइनेंस कम जो है लॉजिस्टिक के लिए inter C A, inter I C W A, M com और एम बी ए फाइनेंस होना चाहिए। और तीन साल का जो है वो यहाँ पर एक्सपीरियंस होना चाहिए। Physiotherapist N P S C के लिए देख लीजिए bachelor degree diploma in physiotherapy होना चाहिए।
from any recognise of university of India और दो साल का जो है वो एक्सपीरियंस होना चाहिए। डेंटल हाइजेनिस्ट एनओजेपी के लिए ten plus two science from recognise board होना चाहिए और diploma in dental technician, dental hygienist और dental mechanic course from a recognise institute होना चाहिए। डेंटल असिस्टेंट के लिए देख लीजिए मैट्रिकुलेशन होना चाहिए किसी भी बोर्ड से और दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए क्लिनिक में काम करने का। अकाउंट असिस्टेंट JRHMS के लिए देख लीजिए एम कॉम विथ मिनिमम जो है पचपन परसेंट मार्क्स होना चाहिए एंड नॉलेज जो है वो यहाँ पर अकाउंटिंग का वो होना चाहिए और तीन साल जो है वो एक्सपीरियंस होना चाहिए। District urban health manager planning की बात करें तो दो इयर्स का फुल टाइम जो है PG degree, PG diploma in health social work होना चाहिए, management with specialisation in health administration, health management और पाँच साल का जो है वो एक्सपीरियंस चाहिए यहाँ पर, ठीक है। पंद्रहवें नंबर की बात करें तो यहाँ पर पब्लिक हेल्थ मैनेजर के लिए दो साल का जो है पीजी और PG diploma in public health, hospital administration management specialisation with HR personnel जो है ना होना चाहिए और दो साल का जो है वो एक्सपीरियंस होना चाहिए। P C N P D T coordinator के लिए डिस्ट्रिक्ट जो है वहाँ कोऑर्डिनेटर डिस्ट्रिक्ट के लिए यहाँ पर एल एल बी डिग्री होना चाहिए और दो साल जो है वो एक्सपीरियंस होना चाहिए। आर के एस के के लिए देख लीजिए कोऑर्डिनेटर के लिए दो इयर्स फुल टाइम जो है पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री और पीजी डिप्लोमा होना चाहिए और तीन साल का जो है वो एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। रीजनल कोऑर्डिनेटर की बात करें तो वी एस आर सी के दो साल जो है full time PG diploma in economics statistics management होना चाहिए और तीन साल का जो है वो एक्सपीरियंस होना चाहिए। रीजनल कोऑर्डिनेटर के लिए देख लीजिए यहाँ पर टू इयर्स का जो है full time post PG diploma in journalism and mass communication में होना चाहिए और चार साल का जो है वो एक्सपीरियंस होना चाहिए किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में काम करने का, ठीक है। डी ई आई सी मैनेजर के लिए देख लीजिए a post graduate degree in hospital health management होना चाहिए किसी भी रिप्यूटेड इंस्टीट्यूट से और दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। ऑडियो ऑडियोलॉजिस्ट के लिए देख लीजिए bachelor degree in speech language pathology from any recognised university of India और दो साल का जो है वो एक्सपीरियंस चाहिए, ठीक है। बाईस नंबर पोस्ट की बात करें यहाँ पर तो ऑप्टोमेट्रिस्ट के लिए D I I D I C के लिए bachelor in optometry from a recognised university of India और गुड नॉलेज होना चाहिए कंप्यूटर ऑपरेट करने का, एम एस वर्ड में काम करने का और इंटरनेट यूज करने का। Early in interventionist cum special educator जो है यहाँ पर देख लीजिए M S C in disability studies with basic degree in physiotherapy, ठीक है, occupational therapy, speech language pathology, ठीक है, और पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए diploma in early intervention with basic degree in physiotherapy, ठीक है। उसी में उसी तरह फिर यहाँ पर सिटी अकाउंट ऑफिसर में यहाँ पर देख लीजिए inter C A, inter I C W, M com, M B A in finance और नॉलेज होना चाहिए टेली में यहाँ पर काम करने का और तीन साल जो है वह कम से कम एक्सपीरियंस कम एक्सपीरियंस होना चाहिए तीन साल काम करने का। जूनियर नर्सिंग ट्यूटर्स के लिए बीएससी नर्सिंग या GNM with diploma in nursing जो है वो यहाँ पर होना चाहिए, ठीक है, और एटलीस्ट जो है वो दो साल का यहाँ पर एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए प्रोग्राम मैनेजर के लिए पोस्ट ग्रेजुएट और हायर जो है यहाँ पर education from recognised institute university in public health होना चाहिए और जो है पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। सत्ताईस नंबर की बात करें एक अकाउंट्स मैनेजर यहाँ पर, तो inter C A, inter I C W, M com, M B A in finance with knowledge of Tally software होना चाहिए और यहाँ पर तीन साल का जो है एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, ठीक है। H M I S manager के लिए कंसल्टेंट के लिए देख लीजिए यहाँ पर नेशनल आयुष मिशन के तहत मास्टर इन स्टैटिक्स होना चाहिए, demography population science from a recognised institute in India और एटलीस्ट थ्री ईयर जो है वो एक्सपीरियंस होना चाहिए। योगा टेक्नीशियन के लिए देख लीजिए graduate from a recognised university होना चाहिए और डिप्लोमा इन जो है वो योगा में होना चाहिए और वन साल का एक्सपीरियंस भी चाहिए। रीजनल कंसल्टेंट के लिए देख लीजिए क्वालिटी एश्योरेंस के लिए any degree with master degree, diploma in hospital management, hospital administration, public health administration with public health background should be यहाँ पर होना चाहिए और तीन साल का जो है वो एक्सपीरियंस होना चाहिए कंप्यूटर में भी काम करने का, एक्सेल, पावर पॉइंट और डेटाबेस पैकेज और हाईली डिजायरेबल यहाँ पर होंगे, ठीक है, और एक्सीलेंट कम्युनिकेशन होना चाहिए। एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट की बात करें यहाँ पर अकाउंट्स के लिए तो master of post graduate degree in commerce होना चाहिए किसी भी यूनिवर्सिटी से और तीन साल का जो है वो एक्सपीरियंस होना चाहिए। ऑडिटर JRHMS के लिए master of post post graduate degree in commerce from recognised university college, minimum साठ परसेंट जो है होना चाहिए और यहाँ पर जो है वो टर्नओवर जो है वो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का कम से कम जो है वो यहाँ पर पाँच करोड़ का होना चाहिए मिनिमम, ठीक है। और जो है वो C A inter, I C W inter with minimum two year जो है वो एक्सपीरियंस हो तो ये भी यहाँ पर आवेदन दे सकते हैं। Vaccine cold chain logistic manager के लिए देख लीजिए graduation degree in business administration, public health hospital management, social science, material management, supply chain management, ठीक है, और तीन साल का जो है वो यहाँ पर कम से कम एक्सपीरियंस होना चाहिए। डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम असिस्टेंट के लिए देख लीजिए यहाँ पर बैचलर होना चाहिए डिग्री, बैचलर डिग्री होना चाहिए फ्रॉम ए रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी और तीन साल का जो है वो एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। State coordination officer state blood cell के लिए देख लीजिए bachelor degree plus master degree होना चाहिए, management science, knowledge of logistics, social work के लिए, ठीक है, और यहाँ पर जो है वो एक्सपीरियंस कम्युनिकेशन होना चाहिए और कंप्यूटर में काम करने का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। मेडिकल ऑफिसर पंचकर्मा के लिए देख लीजिए यहाँ पर B M S from recognised university college with post graduate in panchakarma होना चाहिए, ठीक है। अब must have valid permanent registered number होना चाहिए, झारखंड स्टेट जो है वो यहाँ पर मेडिकल काउंसिल से रजिस्टर्ड। पंचकर्मा टेक्नीशियन आयुष की देख लीजिए diploma in panchakarma AYUSH nursing, ठीक है, और डाटा मैनेजर स्टेट हेडक्वार्टर के लिए full time post graduate degree और two year full time diploma in computer application होना चाहिए और full time course of master in information technology, minimum तीन साल का जो है वो एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। और उसके बाद कंसल्टेंट N P P C D के लिए डिग्री भी in diploma in community medicine, preventive and social medicine, community health administration, M P H, M B A, health care administration from institute recognised by M C I, ठीक है। एटलीस्ट जो है वो तीन साल का यहाँ पर एक्सपीरियंस होना चाहिए और यहाँ पर जो है वो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ का यहाँ पर करने का पब्लिक हेल्थ प्रोग्राम में काम करने का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, ठीक है। एज लिमिट की बात करें तो फर्स्ट अगस्त को एक अगस्त 2019 को यहाँ पर जारी किया गया है। जनरल वालों के लिए पैंतीस साल, ओबीसी के लिए सैंतीस साल, फीमेल के लिए यहाँ पर अड़तीस साल, एस सी एस टी के लिए चालीस साल।
वहीं पर जो है वो पीएच कैटेगरी के लिए जनरल में चालीस, ओबीसी में बयालीस, फीमेल अनरिजर्व जो है तैंतालीस साल और एस सी एस टी के लिए पैंतालीस साल, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो एज लिमिट जो है वो यहाँ पर जारी किया गया है। यहाँ पर मेडिकल ऑफिसर जो है वो एक्सेप्ट मेडिकल ऑफिसर आयुष और मेडिकल ऑफिसर पंच आयुष पंचकर्मा के लिए यहाँ पर, ठीक है। फॉर ऑल यहाँ पर बाकी सभी के लिए जो है वो एज लिमिट यही है, ठीक है। एज लिमिट जो है मेडिकल ऑफिसर और मेडिकल ऑफिसर आयुष के लिए यहाँ पर देख लीजिए, जनरल के लिए पैंतालीस, ओबीसी के लिए सैंतालीस, फीमेल अनरिजर्व के लिए यहाँ पर अड़तालीस, एस सी एस टी के लिए पचास और जो पीएच कैटेगरी में आते हैं पचास साल यहाँ पर जनरल के लिए, बावन साल जो है ओबीसी के लिए, तिरपन साल फीमेल अनरिजर्व के लिए, एस सी एस टी के लिए पचपन साल है, ठीक है। मोड ऑफ एप्लीकेशन जो है मैंने पहले ही बता दिया कि यहाँ पर ऑनलाइन होगा, बट डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दूंगा और आप यहाँ पर तेरह सितंबर से पहले जो है वो आवेदन जमा यहाँ पर कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर जैसे देख सकते हैं कि आपको आ, कम से कम जो है फिजिकली हैंडीकैप्ड जिनका है वो यहाँ पर इतना परसेंट जो है वो होना चाहिए यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर जो है वो आप अप्लाई कर सकते हैं आपका तेरह सितंबर से पहले यहाँ पर, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको सारी जानकारी मिल गई होगी। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए। आप हमारे टेलीग्राम या फेसबुक में भी ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है।